आगर सुधी गुरु है तैशी शुधा आत्म में निरत निक्य हितो पदेशी वे पाप प्रिश्म रितु में जलगें सयाने पूजूने सचत के वल ग्यान पाने पूजूने सचत के वल ग्यान पाने पुली बुट्बान महावीर स्वामी की दस्तक्षन महापर्व की आचेरी गुरुवर विज्या सागन हुनी महराज की हमारी भारती सर्सक्रती में त्याग और तबश्या का हमेशा से महत्वरा है और त्याग तबश्या से जीवन अच्छा बनता है ये सर्वविद्थ और अनभव से जानी जाने वाली चीज है तबश्या तो ऐसी है जैसे ब्रक्ष में पल लगते हैं और फिर वो धीरे धीरे ब्रक्ष में से रस लेकर पक जाते हैं पकने के बाद वे मीठे हो जाते हैं और उनका रंग भी उजला हो जाता है तपश्या करने वाले के अंदर भी ऐसे ही उसके वैराग में परिपक्ता आती है उसके जीवन में मिठास आती है और इतना ही नहीं उसके परिणाम भी बहुत उजल और निर्मन हो जाता है ऐसी तपश्या करने वाले के जीवन में फिर अपने आग भी ये भावत्पन होता है कि मैं सांसारिक वैभाव का जितना उप्योग करता हूँ उसमें मेरी जितनी आशक्ती है वो मेरे जीवन के लिए लाबकारी नहीं मुझे उसका त्याग कर देना चाहिए असल में जितना जितना वैराग और जितने जितने परिणाम निर्मल होते है उतना ही जीवन में त्याग घटित होता है आशारियों ने लिखा है कि बिनाय ना हो तो भक्ती व्यरत है भीतर में किसी के प्रति इशने ना हो फिर भी उसके लिए रोना के दिव्यरत है ऐसे ही भीतर में वैराग ना हो और फिर बाहर से त्याग किया जा गए तो व्यरत है ऐसा लिखाऊ तो इससे अपन आज के दिन ये बात सीखें कि हमारे मन में जितनी निर्मलता आएगी उतना वैराग बढ़ेगा और जितना वैराग बढ़ेगा उतना त्याग हमारे जीवन में आपो आप घटिक होगा त्याग और दान ये दोनों ही एक ही सिक्के के दो पहलू है त्याग में तो हम परोक्ष में अपना और दूसरे का उपकार करते हैं दान में हम प्रत्यक्ष ही दूसरे का उपकार करते हैं त्याग करने वाला अपने परणामों को निर्मल बनाता है और दूसरे के जीवन में उसके त्याग से पेरना मिलती है इस तरह ये दोनों का उपकार होता है और दान में व्यक्ति अपनी आशक्ति घचा करके अपना करल्यान करता है और दूसरे व्यक्ति के उपयोग के लिए अपनी वस्तु दे करके उसका भी उपकार करता है लेकिन ये प्याग और दान दोनों किस तरह होना चाहिए जिससे ही हमारे अंदर उज्वलता या निर्मलता आगए तक तेल भुंजीदा ऐसा वचन आता है और दूसरा वचन आता है कि प्यागात शांती इन दोनों पर विचार करें कि हमारे जीवन में प्याग और भोग दोनों एक साथ चलते हैं या ये कहें कि त्याग और ग्रहन दोनों एक साथ चलते हैं त्याग और ग्रहन के बीच जो संतुलन है वो यदी बन जावे तो फिर दूसरी पंक्ती घटित होती है कि प्यागात शांती अगर त्याग और ग्रहन के बीच में संतुलन नहीं होता तो उस त्याग के द्वारा या उस ग्रहन के द्वारा शांती नहीं होता है कसोटी क्या हो गई त्याग की और ग्रहन की शांती बना है जो भी ग्रहन करें वो सिर्फ हमें थोड़ी देर का सुक न दे बलकि हमारे शाष्वत सांती में कारण बने ऐसा कुछ ग्रहन करें और त्याग भी ऐसा करें जिससे की शाष्वत सांती प्राप्त हो देखेगा तो आसानी हो गई अपने को ग्रहन तो करना है सुबैसे शाम तक कई वस्तों का ग्रहन करते हैं पर ये विवेक रहेगा कि ऐसा ग्रहन करूं जिससे मेरे परणामों में भी शांती आवे और दूसरे के भी परणाम न बिगड़े उसकों भी संक्लेश ना हो विनोबास से पूछा जाता था कि त्याग और ग्रहन या त्याग और भोग का कोई फार्मूला बताओ तो वो कहते थे कि विज्ञान ने फार्मूला बनाया कि as to o पानी ऐसा ही फार्मूला अपन बना लो कि भोग दो त्याग एक ये फार्मूला बनागा दो चीजें ग्रहन करूंगा तो एक तो त्याग करूंगा ही अपन अपने ऊपर बिपत्ती आने पर त्याग करते हैं जैसे जिस रास्ते से चले जा रहे उस रास्ते पर साप आता दिखाई पड़ जावे तो रास्ता बदल लेते जिस रास्ते से चले जाते हैं उस पर गटे बहुत हैं काटे बहुत हैं तो रास्ता बदद लेते हैं हमने उस रास्ते का त्याज क्यों किया अपना अहित जान करके और दूसरे रास्ते को क्यों अंगी कार किया अपना भला जान करके तो भाई ऐसे ही संसार के मार्ग पर चलने से मेरा घाटा ही है मेरी हानी ही है और संसार बढ़ेगा ऐसा विचार करके संसार की तरफ ले जाने वाले मार्ग का त्याग कर देना और संसार से पार लगाने वाले मार्ग में भला जान करके उस पे इस्तित हो जाना इतना सा ही तो करना और बाकी जो हम ग्रहन कर रहे हैं उस ग्रहन के लिए भी थोड़ा सा विचार कर ले जाजा कठिन नहीं है एको त्याग करना कठिन है क्या जब हमें कोई चीज हमारी लिए अहितकारी लगने लगती तो उसका त्याग कर लेते जो भली जान पड़ती उसका ग्रहन कर लेते हैं ये बहुत आसान सा है ग्रहन और त्याग के बीच का संतुलंग अब ग्रहन के लिए और जराशा देख ले और फिर दान के बारे में थोड़ा सा बारे ताकि अपन को बात स्पस्ट हो जाए कि ऐसा कुछ कठिन नहीं है कि हम नहीं कर सकते हैं, हम कर सकते हैं और उसको करके हम शानती भी पा सकते हैं अभी तक अपन जो त्याग और दान करते हैं उससे जितनी शांती मिलना चाहिए उतनी नहीं मिल पाई तो अपन सुधार करने कि हाँ मुझे अब उद्देश एक ही रखना है कि मेरे त्याग और दान से मुझे शांती और वो भी ऐसी छोटी मोटी सांसारिक शांती नहीं मुझे तो शांती चाहिए शाश्रत मुझे तो सुख चाहिए वह अनंत सुख जिसके बाद कुछ भी फिर प्राप्ट करने के योग नहीं है घर ग्रहस्ती का एक उधारन देता हूँ कि अपन जो घर में कोई भी चीज ग्रहन करते हैं तो उसमें थोड़ा बिवेक रख लेवें तो बहुत आसानी से अपना ग्रहन भी त्याग की तरफ ले जाने वाला हो जाए हमें कुधारन सुनाते हमेशा वो हमें याद रहे गया पता नहीं कैसे और भी बहुत घटना होती जीवन में लेकिन कभी कभी कोई घटना याद रहे जाती है तो घर में और जब ये बटरा आता ना मटर फली बटरा तो शुरू में जब आता है बटरा तो मेंगा आता है अब उनने कहिए दस रुपय किलो है अब तो का पता का भाव है अब भाव तुम्हें पता नहीं नहीं तो अब दस रुपय किलो है तो भी अब भूत मेंगा है मनों चाहिए तो है तो एक पाव ले आओ अब एक पाव लेकिया अब एक पाव में बताओ 50-60 ग्राम तो बेचिलकी निकर जाए अब बचो थोड़े से दाने निकले तो बन गए वो अब बन गए अब माने परोसना शुरू किया तो मा का तो फर्द ये है कि वो सबखों भोजन ऐसा कराए कि सबखों संतोष हो गए सब संतोष ठो करें जाए ये उसका दायट है ये उसका कर्तब है इसी का उसको आनंद है इसी में उसका धरम ध्यान है बताइए तो मा परोस रही है अब हमारा फर्द क्या है कि हमें विचार करना चाहिए कि अगर 200 ग्राम वो बढ़रा की सबजी है तो चार लोग घर में खा इतने ग्राम आया पचास ग्राम मैं पचास ग्राम ही ग्रहन करूं वरना दूसरे के हिस्ते का ग्रहन करके मैं उसको छती पहुंचाऊंगा उसे संकलेश पहुंचाऊंगा देखिएगा मेरे ग्रहन करने में इतना विवेख हो जावे तो त्याग अपने आप घटित हो अम्मा बार-बार केती है के ओ लेलो भी या ओ लेलो नहीत अबे तो धरो है अरे तो तुमने खाओ नहीं है और दूस्री चीजें खा रही है क्योंकि वो कटोरी में मा को नहीं देखेगा खतम हूगया तो जिरूर परोसेगी अगर घर ग्रहस्ती में भी एसा विवेक ग्रहन करते समय आ जावे तो फिर देखिएगा त्याग तो अपने आप ही हमारे लिए शांती देने वाला हो जाए अतना आनंद आता है कि आज मैंने जो है और ग्रहन भी किया लेकिन उतना छोड़ दिया मैंने क्योंकि वह तो दूसरे के लिए भी काम आएगा और दूसरे के काम आएगा तो वो मुझे बहुत आनंद दाए मैंने ग्रहन करने का भी आनंद ले लिया और छोड़ करके भी मैंने शान्ती पाली और दूसरे के जीवन का उपकार भी कर दिया ये कोई बहुत कठिन सी चीज लहीं है लेकिन एक बार ये बात मन में इस पस्च आजावे तो बहुत आसा दान जब भी दे जब भी त्याग करें तो कहते कि राजसिक और तामसिक दान और त्याग ना करें अर्था संकलेश पूरवग और अहंकार पूरवग ना करें संकलेश और अहंकार दोनों ही हमारे त्याग को या की दान को प्यड़ कर देते हम संक्लेश पूर्वक किसी चीज़ का दान देते हैं या कि उतने इतना दान दिया ऐसा अहंकार करते हैं तो बताईएगा अपनकों से शांती मिली क्या पहले ही दे का दे दिया और संक्लेश भी होगा दिया और अहंकार कर लिया तो भी शांती कहा मिली दोनों में शांती है, ने अंकार में शांती है, ने संक्रेश में शांती है, दो छोटे-छोटे से आपको धारन सुनाओ, अभी-अभी विद्ध्यानिन जी महराजी की किताब पढ़ रहा था, उन्होंने घटना लिखी महावीर जी की, कि महावीर जी में वो प्रवचन कर रहे थे तो दूशार दिन प्रवचन में देखा कि एक अम्मा जी आती है और न वो दरी पर बैठती है न चिटाई पर बैठती जमीन पर बैठके प्रवचन सुनती लोग उनसे रोज हाथ जोड़ के निवेदन भी करते हैं कि अम्मा आप यहां दरी पर बैठ जाओ दरी पर नहीं बैठता तो चिटाई पर बैठ जाओ वो नहीं बैठती है हाथ जोड़ लेती ही नहीं यही ठीक हो एक दिन प्रवचन के बाद महराज ने उनसे पूछा कि अम्मा जी आप दरीय चिताई पर क्यों नहीं बेखते कि ते महराज आप से क्या छिपाएं हमारे यहाँ पर कितनी धन संपदा थी कि सोने चांगी के वर्तनों में भोजन करते थे और गाडियों में घूमा करते थे खूब लोगों को दान देते थे लेकिन हम ने कभी मंदिर जाते थे ने भगवान के पूजा बाठ करते थे हमें अपने धन संपत्ती का इतना अभिमान था कि हम दान भी देते थे तो अपनी नाम बढ़ाई के लिए देते और उसका परनाम कहो या जो भी हमारे कर्मों का हुदय कहो हमारे ऐसा घाटा लगा कि सारी संपत्ती यहां तक की खाने पीने के बरतन बेच करके भी हम बामुश्किल अपना करग चुका पाए फिर मुनीम साब ने क्योंकि हमारे ही घर में काम करते थे हमें अपने घर में किराय के दो कमरे दे दिये उसमें हम अपना गुजर बसर करने लगे वे हमारे दिये हुए पैसे से सामान लेने जाते तो उसमें थोड़े दो पैसे अपने मिलाकर सामान हमारी सुविधा के लिए ले आते थे हम उनसे कहते कि आप जो है इतना सस्ता कैसे ले आया कहते हमारी पहचान है इसलिए दुकान दान ने दे दिया वे हम पर उपकार करते थे तो कभी ये नहीं कहते थे कि हमने आप पर उपकार किया और हमें उस समय लगता था कि हमने तो किसी पर उपकार किया भी तो कितना अहंकार किया और फिर ऐसा सैयोग बना कि हमारे दिन हमारे पुन्न का फिर उदय आया फिर हमारे पास अपार संपदा फिर से हो गई अब हमने नियम कर लिया है कि कभी भी बिना मंदिर के भोजन नहीं करेंगे महराज हैं तो उनके प्रवचन अवश्य सुनेंगे और उंचे बैठके फिर नीचे बैठने में बहुत कस्ट होता है सो नीचे ही बैठेंगे अब चटाई और दरी पर नहीं बैठेंगे और पहले तो जब गाड़ी से मंदर आ सकते ते सो कभी नहीं आए अब तो गाड़ी होते हुए भी पाउँ पैदल ही चल करके मंदर जाएंगे ऐसा हमने अपने उस पापों के प्राश्यत कहो या जो भी कहो हमें समझ में आ गया कि हमने व्यर्त ही अपने उस धन संपदा और बैभाव का और अपने दान का अहंकार किया उसके प्रतिफल सरूप और हमें ये स्थिती देखना पड़ी ये अभी घटना पड़ रहा था तो लगा कि हां ऐसी घटनाएं सच मुझ जो है हम सब के जीवन में भी इस जीवन में नहीं घटी दिखती हैं तो अगले जीवन में भूल जाते हैं अपने पर खोटा यही है कि हम जो भी तियाग करें थो उसमें विशाद न करें और नहीं किसी प्रकार का अहंकार करें अपनी नाम बढ़ाई के लिए ये बात जुदी है कि हमारे त्याग की प्रशंसा हो वे तो हो वे हमें त्याग से प्रशंसा नहीं चाहिए हमें तो त्याग से शांती चाहिए प्रशंसा में थोड़ूं सांती प्रशंसा में सांती होती भईया तो अवे अपन खूब मैंने चाहिए जिसकी प्रशंसा करो लेकिन जिसकी प्रशंसा कर रहे है उससे पूछो कि फिर अवे थोड़ी मिली और चाने फिर और थोड़ी जादा मिल लगी तो और चाने प्रशन साहत धूरी मिल जावे तो ओर-ओर की आकांक्षा होती है शान्ती ऐसी है कि जिसमें प्राप्त हो जाने के बाद आकांक्षाई ही नहीं रह जाती है तब तो शान्ती मिलती है सम्मान तो त्याग का अपने आप होता है कहीं से अतरिक्त उसके लिए कोई सम्मान की आवर्शक्ता नहीं होती एक सेड़ जी का उधारन सुनाता हूँ हमेशा आपको भू सुनाए देता हूँ दान पर चर्चापन बहुत पकार से कर चुके हैं पहले भी और आज तो अपन को इस तरह से त्याग करना है ऐसा त्याग सीखना है जिससे की अपने परनामों में शान दिया इतनी ही बात मुझे आप से कहनी और कोई विशेश हो नहीं और वईराग पूरवक अगर हम त्याग करेंगे तो भी हमें शान दिया और वईराग के लिए उपाय क्या है तो सत्ती शर्दा होवे भगवान के पती भक्ती भाव होवे और क्या कहते हैं कि संसार शरीर और भोगों की वास्तित्ता मालूम होवे तो अपनी जो निजी संपदा है उसका जिसकों भान है वो वाहिय संपदा वाहिय संपदा का क्या करेगा त्यागी करेगा उसका उसमें आशक्त थोड़ूं हो जिसको अपने भीतर बहुत शान्ती है वो बाहर के इन सब सामग्री में शान्ती थोड़ूं खोजेगा जिसको भीतर में आनंद है वो बाहर में मनोरंजन के साधन नहीं धूड़ता ये तो जिसके भीतर में अशान्ती है, दुख है, पीड़ा है, वो संसार के बैवाव और सुख सुविधा के साधनों में सुख धूरदा है, ये भ्रम जिस दिन हमारा